दोस्तों हिंदु धर्व में सावन का महीना काफी पवित्र माना गया है सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है इस दोरान अगर शद्धा पूर्वक धंग से महादेव की पूजा की जाए तो वो प्रसन हो जाते हैं और अपने भगतों की सभी मनो कामनाय पूरी करते हैं सावन के महीने में ही माता पार्वती ने भगवान शिव को पानी के लिए तपस्या की थी और इसके बाद ही उनका विवाह महादेव के साथ हुआ हमारे पौराडिक शास्त्रों के अनुसार देव शैनी एकादशी से भगवान विष्णू चार महीनों के लिए योग निद्रा में चले जाते हैं इन चार महीनों के दौरान भगवान शिव जगत का संचालन करते हैं सावन का महीना भी इसी दौरान पड़ता है इस बार सावन माहा की शुरुआत 25 जुलाई 2021 से हो चुकी है इस दोरान कुछ कारियों को गलती से भी नहीं करना चाहिए ऐसा करने से भगवान शिव नाराज हो जाते हैं तो आई ये जानते हैं कि ऐसे कौन कौन से कारे हैं जिनको सावन के महीने में भूल कर भी नहीं करना चाहिए सावन महीने में सोमवार के दिन जल्दी उठकर स्नान करें इसके बाद भगवान शिव का जला भी शेक करें और साथ ही माता पार्वती और नंदी को भी दूध गंगा जलिया जल चढ़ाएं और चाहे कुछ भी हो जाए शिवलिंग पर तुलसी का पत्ता बिलकुल ना चढ़ाएं नहीं तो सब कुछ उल्टा हो जाएगा पंचामरत से रुद्रा भी शेक करें और बेल पत्र अर्पित करें शिवलिंग पर धतूरा, भांग, चावल, चंदन चढ़ाएं और सभी कुछ तिलक लगाएं और प्रसाद की रूप में भगवान शंकर को घी शकर का भूग लगाएं तथा गनेश जी की आरती करें और आखरी में भगवान शिव की आरती करें और प्रसाद बांटें तो चलिए आप जानते हैं कौन सी गलती भूल कर भी ना करें नमबर एक, सावन में रोजाना सुभह जल्दी उठना चाहिए वरना भूलेनाथ नाराज हो जाएंगे नमबर दो, सावन के महीने में हरी सबजियां दूशित हो जाती हैं इसलिए उन्हें देख कर ही खाएं उसमें कीडे हो सकते हैं जो आपके मुह में जाएंगे जिनसे आप बीमार पड़ सकते हैं नमबर तीन, सावन में बैगन खाने से बचना चाहिए वरना भगवान भोलेनाथ नाराज हो जाते हैं नमबर चार, भगवान शिव के इस पवित्र महीने में पती पतनी को एक दूसरे से दूरी बना कर रखना चाहिए अगर आप सैयम नहीं रखते हैं तो भगवान आपसे हमेशा हमेशा के लिए नाराज हो सकते हैं नमबर पांच, सावन के इस पावन महीने में घर में कलेश और रोना धोना नहीं होना चाहिए हमेशा खुश रहनी की कोशिश करें आपको खुश रहता देख, भगवान आपसे बहुत प्रसंद होते हैं और आपको मनचाहा वर्दान भी देते हैं नमबर चै, दोस्तों सावन में भूल कर भी मास का सेवन नहीं करना चाहिए और मदिरापान भी नहीं करना चाहिए तथा लहसुन प्याज का भी त्याग कर देना चाहिए अगर आप इन चीजों का सेवन करते हैं तो आपको पाप लगेगा नमबर साथ, सावन के महीने में ध्यान दें कि आप अपने घर में किसी भी सदस्य की चुगली ना करें कभी किसी से नफरत ना पालें, यदि कोई वेक्ति ऐसा करता है तो पाप पड़ता है नमबर आठ ऐसे पावन अफसर में कोशिश करें कि आप अपनी घर को साफ और सुन्दर रखें तता सुबह जल्दी उठना चाहिए और रात में जल्दी सो जाना चाहिए नमबर नौ सावन में ध्यान रखेंगी शेविंग, बाल, नाखून आदी नहीं कटवाने चाहिए इससे भी पाप लगता है नमबर दस जो व्यक्ति सावन के पूरे महीने में मीठे बोल रखता है, उससे भगवान बहुत खुश होते हैं और अपनी कृपा बनाये रखते हैं ऐसे व्यक्ति को कभी भी धनकी कमी नहीं होती, क्योंकि उसके सिर पर हमेशा भगवान शेव का आशिरवाद रहता है नमबर ग्यारा, सावन में जितना हो सके उतना अपने हिसाब से गरीबों की सेवा करें, गरीबों में कपड़े आदी बांटे, उनको खाना खिलाएं ऐसे लोगों पर भगवान शेव अपना अशिरवाद ने शावर करते हैं और उन्हें पल भर में धनी बना देते हैं नमबर बारा, जो भी व्यक्ति सावन के महीने में गरीब को खाली हाथ नहीं जानी देता, ऐसे लोगों पर भगवान की अपार कृपा होती है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि उस गरीब के रूप में भगवान खुद आपके दर्वाजी पर आए हो, क्योंकि अक्सर देवी की अपार शक्ति बनी रहे, इसी के साथ अगर आपने अब तक हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब नहीं किया, तो अब ही कर दें, देखने के लिए शुक्रिया